दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बहुत ही मशहूर टेलीविजन एक्ट्रेस saachi tiwari के फुल लाइफ स्टाइल और Biography के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप सभी को saachi tiwari के बारे में सब कुछ बताने वाला हूं। सो अगर आप saachi tiwari के फैंस हैं और आप जानना चाहते हैं इनके बारे में सब कुछ, तो आप हमारे वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, saachi tiwari के निक नेम साची है और ये प्रोफेशन से मॉडल, एक्ट्रेस और डांसर है। इनका जन्म तीस नवंबर दो हज़ार पाँच को उत्तराखंड में हुआ था। तो अभी दो हज़ार चौबीस के अनुसार इनकी एज अभी बीस साल है। दोस्तों, अगर बात करें इनके एजुकेशन के बारे में, तो इन्होंने अपनी स्कूल की पढ़ाई मुंबई के एक प्राइवेट स्कूल से पूरी की है और ये अभी अपनी कॉलेज की पढ़ाई पूरी कर रही है। आइए दोस्तों, अब आपको मिलवाते हैं इनके Family से। तो इनके पिता का नाम राकेश तिवारी है और इनके माता जी का नाम प्रिया तिवारी है और इनका एक छोटा भाई भी है जिनका नाम आन तिवारी है। अब बात कर लेते हैं saachi tiwari के Carier के बारे में। तो दोस्तों, साची को बचपन से ही एक्टिंग करने का बहुत शौक था और इन्होंने बचपन में ही तय कर लिया था कि इन्हें एक्ट्रेस बनना है और इनके माता-पिता भी इन्हें काफी ज्यादा सपोर्ट करते थे। लेकिन दोस्तों, saachi tiwari ने अपनी Carier की शुरुआत मॉडलिंग से की। दोस्तों, saachi tiwari अपनी Carier में काफी सारे एड में काम कर चुकी है। फिर उसके बाद saachi tiwari काफी सारे ऑडिशन दी, जिसके बाद इन्हें साल दो हज़ार पंद्रह में टेलीविजन शो कोड रेड में काम करने का मौका मिला। फिर उसके बाद ये टेलीविजन शो बाल शिव में नजर आई। लेकिन दोस्तों, saachi tiwari को पहचान तब मिली जब ये टेलीविजन शो अहिल्या में नजर आई और दर्शक इनके एक्टिंग को उस शो में काफी ज्यादा पसंद किया। फिर उसके बाद saachi tiwari कभी पीछे मुड़कर नहीं देखी और लगातार एक से बढ़कर एक टेलीविजन शो और फिल्मों में नजर आई और दर्शक इनके एक्टिंग को हर जगह काफी ज्यादा पसंद किया। और आज यही वजह है कि saachi tiwari किसी पहचान की मोहताज नहीं है और इनके चाहने वालों फैंस की संख्या करोड़ों में है। और ये अभी दंगल टीवी पर आने वाले टेलीविजन शो कैसा है ये रिश्ता अनजाना में अनमोल के किरदार में नजर आ रही है और दर्शक इनके एक्टिंग को उस शो में भी काफी ज्यादा पसंद कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं saachi tiwari के फिजिकल स्टेटस के बारे में। तो इनका हाइट पाँच फीट दो इंच है और वजन लगभग इक्यावन के जी है और इनका आई कलर ब्लैक है और हेयर कलर भी ब्लैक है और रिलीजन से ये हिंदू है और नेशनैलिटी से इंडियन। अब बात कर लेते हैं इनके रिलेशनशिप के बारे में। तो दोस्तों, saachi tiwari अभी सिंगल है और ये अपनी पूरी फोकस अपनी Carier के ऊपर दे रही है। वही अगर बात करें इनके हॉबीज के बारे में, तो इन्हें डांस करना और ट्रेवलिंग करना काफी ज्यादा पसंद है। अब बात कर लेते हैं कि saachi tiwari अभी कहाँ रहती है। तो दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं कि saachi tiwari करंटली अपने पूरे परिवार के साथ मुंबई में रहती है। वही अगर बात करें इनके Income के बारे में, तो दोस्तों saachi tiwari पर एपिसोड में काम करने के लिए लगभग साठ से सत्तर हजार रुपए चार्ज करती है। अब बात कर लेते हैं इनके Net Worth के बारे में। तो दो हज़ार चौबीस के अनुसार इनकी Net Worth लगभग अस्सी लाख रुपए है। तो दोस्तों, अब आप सभी को क्या कहना है और आप सबको saachi tiwari के बारे में जानकर कैसा लगा, आप सब अपना राय हमें comment बॉक्स में comment करके जरूर दीजिएगा। और दोस्तों, अगर आप saachi tiwari के फैंस हैं तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।